नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल में, आपके ही यूट्यूब परिवार में। आज वापस बात करेंगे बांग्लादेश बॉर्डर पे प्याज जो है क्या चला, क्या भाव चला, तेजी में चला या मंदी में चला। तो वीडियो पूरा देख के जाइएगा, क्योंकि पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी, साथ में भाव भी बताएंगे और थोड़ी बहुत चर्चा भी कर लेंगे। तो चैनल पर नए आए हैं किसान भाइयों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, लगता हो वीडियो शेयर के लायक है तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए, लास्ट वीडियो मैंने एक दिन पहले डाली थी, कल नहीं डाली, परसों डाली थी मैंने, जिसमें कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे कि मैं, मैं गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, गलत इन्फॉर्मेशन आपको देने से मुझे कुछ मिलेगा नहीं। मुझे अगर कुछ मिल रहा होता तो मैं आपको गलत इन्फॉर्मेशन ज़रूर देता, लेकिन जब मुझे कुछ मिलेगा नहीं, काम ही मैं किसानों के लिए करता हूँ, किसानों के लिए ही सोचता हूँ, किसानों के लिए ही वीडियो बनाता हूँ, तो मैं गलत इन्फॉर्मेशन दे करके मुझे क्या फ़ायदा होने वाला है। मैं गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देता। जैसे कि बोल, कुछ लोग बोल रहे थे साठ टका क्रॉस हो गया, लेकिन मैंने बोला मंदी है, सेल कमज़ोर है। तो देखिए, साठ टका होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। साठ टका होने के बाद में माल उसी तरीके से अगर बिके तो अपने को फ़ायदा है। अब साठ टका होकर के माल अगर स्लो बिकेगा, आज जैसे गाड़ियां जो बॉर्डर पे पहुंचती हैं, एक मिनट भी वहां रुकती नहीं थी, बॉर्डर के अंदर घुसने के बाद में भी एक ही रात में सारी गाड़ियां बिक जाती थी। वही गाड़ियां आज दो दो दिन खड़ी होकर के बिक रही हैं। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि रेट तो ज़्यादा है, ज़रूर है, लेकिन सेल जो है बहुत स्लो होगी, क्योंकि महंगा आइटम हो चुका है प्याज बांग्लादेश के अंदर, तो ख़रीदारी में कमज़ोरी आ गई है, वहाँ वहाँ कम लोग खरीद रहे हैं। तो मैं यही मैंने पिछले वीडियो में बोला था, यही इसी वीडियो में बोल रहा हूँ, प्राइस ठीक है लेकिन सेल स्लो है। सेल स्लो होने से अपने को दिक्कत है, क्योंकि माल कम जाएगा तो अपने मार्केटों पे असर उसका आएगा नहीं। आप पचास गाड़ी गई या सौ गाड़ी वहाँ गई और एक दिन में वो नहीं बिकी तो अगली गाड़ियाँ और पहुँच जाएंगी, उसके बाद में धीरे धीरे ये तादाद जो है कम होती चली जाएगी। तो ये चीज़ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि रेट ज़्यादा होने के साथ में माल अगर स्पीड से बिकता है तो अपने को तेज़ी देखने को मिलती है। निर्यात होने से वहाँ तेज़ी होगी तो कहीं ना कहीं घूम करके मंडियों तक भी अपनी तेज़ी पहुँचेगी। लेकिन वहाँ तेज़ है, गाड़ियाँ वहाँ पहुँच रही हैं, बिक नहीं रहा है, तो वो तेज़ी तेज़ी नहीं कहलाती है दोस्तों। वो सिर्फ कागज़ों में लिखी हुई तेज़ी होती है कि हाँ जी साठ टका के अंदर माल बिक रहा है, बिक रहा है, लेकिन कितना बिक रहा है ये आपको देखना सबसे पहले ज़रूरी होता है कि जितना माल पहुँचे वहाँ वो माल पहुँचने के साथ में अगर बिक जाता है उसी भाव के अंदर तो उसको तेज़ी बोलते हैं कि हाँ रे भाव भी तेज़ है और निर्यात में भी तेज़ है। तो प्रेजेंट टाइम के अंदर सिर्फ भाव तेज़ है, निर्यात हो रहा है, लेकिन प्याज बिकने में वहाँ मुश्किल है, प्याज बिकना स्लो हो चुका है। कारण रेट ज़्यादा होने के कारण वहाँ लोग प्याज, मान लीजिए जो दस आदमी खरीदते थे वो सिर्फ दो ही लोग आ रहे हैं जो प्याज खरीद के लेके जा रहे हैं। ये चीज़ जो है अपने लिए गलत है, क्योंकि वहाँ अगर माल फास्ट बिकेगा, फास्ट निकलेगा, तभी अपने यहाँ मंडियों में तेज़ी आने के चांसेस होते हैं, नहीं तो चांसेस नहीं होते। बाकी सोच आपकी है, आप जहाँ तक सोच सकते हैं आप सोचिए। मैं अपना विचार खाली आपको देता हूँ, अगर वो विचार भी गलत लगता हो तो आप बता दीजिएगा कि आपके विचार गलत हैं, तो मुझे कोई आपत्ति आप लोगों से नहीं है।
सेकंड खबर जो है, जैसे कि पाकिस्तान ने अपने प्याज की रेटें जो बढ़ाई है, वो भी अपने लिए थोड़ा प्लस हो सकता है। जैसे मैंने कुछ इंपोर्टरों से बात की वहाँ पे, क्योंकि जिस रेट के अंदर वो वहाँ से माल लेंगे समथिंग उस रेट के अंदर भी इनको इंडिया से भी मिल सकता है। तो उसमें अभी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कुछ अपने लिए सिर्फ मेरे हिसाब से पॉजिटिव ही होने वाला है, अपने लिए कोई नेगेटिव नहीं होगा। और आज मैं कुछ इंपोर्टरों से और बात करूंगा इस बात के ऊपर कि वो पाकिस्तान से कितना प्याज लेने वाले हैं या उन्होंने कितना माल वहाँ बुकिंग किया है। वहाँ से पुख्ता रिपोर्ट जब मेरे पास आएगी तो पूरी डिटेल्स आपको बताऊंगा कि वहाँ से प्याज कितना निर्यात होने वाला है पाकिस्तान से बांग्लादेश के लिए और बांग्लादेश कितना आयात करने वाला है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। अब बात कर लेते हैं भाव की कि बॉर्डर पे भाव क्या चला है। तो बॉर्डर पे भाव तो वही मैंने जो बोला बढ़िया ही चला है। मैं आपको इंडियन करेंसी में भाव दूंगा। समथिंग 135 ट्रक के करीब निर्यात हुआ है इंडिया से, और कुछ बैलेंस भी माल अभी भी रखा हुआ है जो बॉर्डर के अंदर घुसा नहीं है। और जो बॉर्डर के अंदर घुसा हुआ है, मैंने आपको बोला बहुत सी गाड़ियां हैं जो कोई आधी गाड़ी खाली हुई है, कोई थोड़ी बहुत पड़ी है, कुछ ऐसे पड़ी, मतलब पूरी कंप्लीटली नहीं है। कई कई गाड़ियां तो तीन तीन चार चार दिन से भी अंदर खड़ी हुई हैं, जो पूरा माल नहीं बिक पा रहा है, जो मैंने बोला स्लो है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं भाव की, भाव क्या चला। सुपर गुल्टा की बात करते हैं, चौवालीस से छियालीस रुपये चला है। गुल्टा की बात करें तो तैंतालीस से चौवालीस चला है। गुल्टा गुल्टी की बात करते हैं तो वो भी तैंतालीस से चौवालीस चला है। मीडियम मोटे की बात करें तो इकतालीस से तैंतालीस चला है। और इंदौर अपने एमपी के माल की बात करें तो सैंतीस से चालीस चला है। तो देखिए ये ड्यूटी लगने के बाद के प्राइस हैं, ड्यूटी लग करके अंदर घुसा इस भाव में बिका। तो वैसे तो अपन तेज़ी बोल सकते हैं, लेकिन इसमें से ड्यूटी अगर बारह रुपये माइनस कर दी जाए तो आपको खुद को रेट निकाल सकते हैं तो रियल में किस भाव के अंदर वो बिका है, क्योंकि इन सब पे ड्यूटी लगी हुई है बारह रुपया के जी की, जो मैंने आपको पहले ही बताया था। आप चालीस परसेंट के ऊपर बोलते हैं, लेकिन लीगल के अंदर वहाँ पे बारह रुपया पर के जी ड्यूटी लग रही है। तो ये भाव थे बॉर्डर के। और अगर कहीं से भी बांग्लादेश प्याज को निर्यात करना चालू करता है और कितनी क्वांटिटी वहाँ पहुँचती है तो उसके उसकी इन्फॉर्मेशन आने पे मैं आपको इन्फॉर्मेशन ज़रूर दूंगा। तो यहाँ तक अगर किसान भाइयों वीडियो देख लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, लगता हो वीडियो शेयर के लायक है तो शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेशन के साथ में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।